नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अतुल जैन है। हमारी फर्म का नाम डिस्कवर इन्फोटेक है। आपको CCTV कैमरा या स्पाई कैमरा से रिगार्डिंग कोई भी परचेजिंग करनी हो या कोई भी क्वारी करनी हो तो आप नीचे दिए हुए नंबर पर हमें संपर्क भी कर सकते हैं। साथ ही साथ आप परचेजिंग के लिए हमारे ऑफिस में भी विजिट करके परचेज़ कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज मैं आपको दिखाना चाहूँगा bulb PTZ. ये bulb PTZ है। इसकी मैं सबसे पहले आपको स्पेसिफिकेशन बताऊँगा। इसका जो कैमरा है टू मेगापिक्सल का कैमरा है इसका। इसके अंदर आपको 1080 पिक्सल्स की वीडियो की रेजोल्यूशन मिलेगी। चौंसठ जी बी का sixty four G B memory card ये सपोर्टेड है। टू वे आप ऑडियो बात भी कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें मेन खास बात ये है कि ये नाइट विजन के साथ साथ कलर्ड नाइट विजन है। मतलब कि जैसे और कैमो कैमरों में आपने देखा होगा कि नाइट विजन में ब्लैक एंड वाइट दिखाई देता है रात के टाइम अंधेरे में, इसमें आपको फुली कलर दिखाई देगा। ये अभी सबसे लेटेस्ट मॉडल आया है। तो मैं आपको इसको बताता हूँ कि आज ये वर्क कैसे होगा। सबसे पहले इसके साथ आपको होल्डर दिया जाएगा। आप होल्डर को अपने घर की जो बिजली की तारें हैं आप उससे कनेक्ट करने के बाद डायरेक्ट आप इसको बिजली देके इसको आप बल्ब कैमरे को PTZ की तरह कस दें। अभी हमने सिर्फ अभी हमने दो तारे लगा के सॉकेट पे लगाया है कि हम आपको बता सकें कि ये वर्क कैसे करेगा। जैसे कि आप देख रहे हैं कैमरे के ऊपर यहाँ पर ये एसडी कार्ड का स्लॉट दे रखा है। आपको ये रबड़ हटा के, ये आपको रबड़ हटानी होगी। रबड़ हटाने के बाद आप यहाँ पर मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं। साथ ही साथ ये रीसेट बटन है। हम कभी भी आप ये जब भी आप ये कैमरा मंगवाएं तो इसको आप एक बार रीसेट ज़रूर कर लें। इस वाले बटन को किसी भी पेन या पेन से बहुत प्यार से ऐसा महसूस करके बहुत प्यार से इसको दबाएं। Pause, pause. जैसे कि आप इसको रीसेट करें सबसे पहले, जैसे कि ये मैंने पिन ले लिया, कोई भी बड़ी पिन लेके आप इसको रीसेट करें और तकरीबन पाँच सेकंड तक इसको दबा के रखें।
Restore factory default setting.
जैसे सिस्टम ये बोल देगा आप इसके बाद हटा लीजिएगा, ये Device आपका रीसेट हो जाएगा।
Access point prepared.
रीसेट करने के बाद आपको सबसे पहले आपको अपना मोबाइल खोलना है।
Access point ready.
Mobile खोलने के बाद आपको अपने वाईफाई कनेक्शंस के ऊपर आना है।
आपको अपने वाईफाई कनेक्शंस पे आना है। वाईफाई कनेक्शन से जैसे आप देखिएगा कि ये M V double five two eight seven six two eight ये इसका कोड है। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जब तक यहाँ पर कनेक्टेड विदाउट इंटरनेट ना लिखा है तब तक आपको यहाँ से बाहर नहीं जाना। अब जैसे कि हम देख रहे हैं कि कनेक्टेड विदाउट इंटरनेट लिखा हुआ आ रहा है, आपको यहाँ से बाहर निकलना है। बाहर निकलने के बाद आपको V three eighty pro application download करनी है। वी थ्री एट्टी प्रो ये डाउनलोड करने के बाद आप इसको ओपन करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर रजिस्टर्ड करके अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड बना सकते हैं, बट अभी हम ट्राई विदाउट एन अकाउंट करेंगे क्योंकि अभी हमें आपको डेमो दिखाना है। हमने कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर दिया। इसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये छोटा सा पॉपअप आएगा। ये पॉपअप इसी कैमरे का है। आपको इसके कैमरे के ऊपर क्लिक करके कनेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर जितने भी आपके वाईफाई हैं वो सारे शो करेंगे। आप अपने वाईफाई के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर पासवर्ड डाल दीजिएगा। यहाँ पर हमारा बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड डाला हुआ है, बट आपको अपने वाईफाई का पासवर्ड डालना होगा। कंफर्म कर दीजिएगा।
Wi-Fi connecting.
Sir system बोल रहा है वाईफाई कनेक्टेड। अभी वाईफाई कनेक्ट हो रहा है इसका। तकरीबन इसमें 10 से 15 सेकंड लग जाते हैं वाईफाई कनेक्ट होने में।
Wi-Fi connected.
जैसे कि ये कनेक्ट हो गया तो इसमें वाईफाई कनेक्टेड आ गया। तो अब आप अपने जहाँ पर भी लगाना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक करके आप फिनिश पे क्लिक कर दीजिएगा। अब आप ये देख रहे हैं कि इस पर प्ले का ऑप्शन आ रहा है। आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये पासवर्ड अब मांगेगा। आपको सेट पासवर्ड करना है। यहाँ पर आपको एक अल्फ़ाबेट आपको बड़े अक्षर में रखना है और एक अल्फ़ाबेट आपको स्मॉल लेटर्स में लिखना है। तो यहाँ पर आप अपना पासवर्ड बना लीजिए। जैसे कि हमने ए बी सी का ए बड़ा कर दिया और आगे हमने न्यूमेरिकल डाल दिए और कम से कम आपको आठ डिजिट का बनाना होगा और आप ऊपर जो आपने पासवर्ड डाला है वही सेम पासवर्ड आपको नीचे भी डालना होगा। इसको करने के बाद कंफर्म कर दीजिएगा। कंफर्म करने के बाद आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपका कैमरा खुल गया है। आप इसको रोटेट कर सकते हैं, जैसे चाहें आप वैसे मूव कर सकते हैं और मोबाइल में रिकॉर्डिंग के लिए आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। रिकॉर्ड के ऊपर क्लिक कर देंगे तो ये आपके मोबाइल की गैलरी के अंदर रिकॉर्ड हो रहा है। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ से टाइमर स्टार्ट हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और आगे फर्दर अपडेट्स के लिए आप इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।